Hello everyone, welcome to all friends. मैं एक सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ जिसमें मैं ऐसे प्लांट्स के बारे में बताऊंगी जो कि औषधीय गुण रखते हैं, मेडिसिन के रूप में उनका यूज होता है, यानी मेडिकेटेड प्लांट है और आपके घर में लगाने से ना केवल ग्रीनरी प्रोवाइड करवाएंगे बल्कि आपको उसके बेनिफिट्स भी हैं। और रोज़ाना मैं एक प्लांट के बारे में बताऊंगी। इस तरह से मेरी कई सीरीज़ आएंगी और सीरीज़ में कई प्लांट्स के बारे में बताऊंगी। पहले भी मैंने एक सीरीज़ शुरू की थी जिसमें मैंने हार्डी प्लांट्स के बारे में बताया था। तो आज का मेरा प्लांट है एलोवेरा का प्लांट, जिसे कि ग्वार पाठा के नाम से भी जाना जाता है। इसके कई नाम हैं और सबसे बड़ी बात है कि एक तरह का हार्डी प्लांट भी है और दूसरा ये मेडिकेटेड प्लांट भी है। तो हर घर में ज़रूर होना चाहिए क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हमें मिल जाते हैं। एक तो सबसे पहले अगर बात करें तो यह ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने वाला प्लांट है, यानी फुल टाइम ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है। तो हमारे घर में एयर को तो प्योरीफाई करता ही करता है, साथ ही इसको अगर हम कट करके अपनी स्किन पर लगाते हैं तो कई तरह की स्किन की डिजीज़ ख़त्म हो जाती हैं और जैसे काले धब्बे वगैरह हो जाती हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, वाइट स्पॉट्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, पिंपल्स वगैरह की समस्याएँ होती हैं वो ख़त्म होती हैं, है ना। यानी स्किन के रोगों के लिए तो बहुत ही रामबाण है। और इसका जूस निकाल कर भी पिया जाता है क्योंकि इसका जूस भी कई चीज़ों में, जैसे जिसको बीपी वगैरह की प्रॉब्लम है या शुगर की प्रॉब्लम है, वो इसका अगर जूस निकाल कर पीते हैं तो उनको बहुत ही बेनिफिट होता है। कॉन्स्टिपेशन की जिसको प्रॉब्लम है वो इसका जूस निकाल कर पी सकता है। तो आप इसको लगाना भी आसान है, इसको बस आप लगा दीजिए। उसके बाद बस पानी का ध्यान देना है कि इसको बहुत ही लेस वाटरिंग चाहिए। जैसे कि देख रहे हैं इसके अंदर से जेल निकलता है तो ऑलरेडी इसके अंदर पानी मौजूद है, तो इसको ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं है। ये भी एक तरह का सेकुलेंट प्लांट है तो ज़्यादा पानी की नीड नहीं है। अगर आपने ज़्यादा पानी दे दिया तो नीचे से गलना स्टार्ट हो जाता है, तो गलना स्टार्ट हो जाता है तो ऊपर से बढ़ोतरी नहीं करता और फिर धीरे धीरे पूरा ही ख़राब हो जाता है। बस आपने, और इसका मतलब ये भी नहीं कि पानी बिल्कुल ही ना दें। अगर आपने बिल्कुल भी पानी नहीं दिया इसमें तो क्या होगा कि इसका जेल है ना अंदर से वो सूखना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर वो सूखना स्टार्ट हो जाएगा तो फिर भी ये सूख जाता है पूरा, तो डैमेज हो जाएगा। यानी दोनों तरीके से, ज़्यादा पानी से भी और कम पानी से भी ख़राब होता है। तो हल्का सा मॉइस्चर बना रखें और थोड़ा सा ड्राई पीसेस पे जाने दें इसकी मिट्टी को। जैसे कि एक बार पानी दे दिया तो थोड़ा मिट्टी को सूखने दें, जब पूरी मिट्टी सूख जाए तब नेक्स्ट वाटरिंग करें तो ये बहुत अच्छे से चलेगा। और एक बार अच्छे से खाद वाली मिट्टी में लगा दें, हल्का सा कोकोपीट भी मिलाएं क्योंकि कोकोपीट मिलाने से क्या होगा कि मिट्टी में मॉइस्चर बना रहेगा, मॉइस्चर रिटेन रहेगा, तो ये अपने आप इसका अच्छे से पानी की पूर्ति होती रहेगी। और इसको फुल सनलाइट के अंदर नीचे ना रखें, फुल सनलाइट के नीचे रखने से इसका जो कलर है ना वो फेड फेड सा लगता है, फेड हो जाता है। तो हल्की शेड वाली जगह पे रखेंगे, जैसे सुबह की धूप आती हो और उसके बाद फुल फुल टाइम इसको छाया प्रोड्यूस करवाएंगे तो फिर ये बहुत अच्छे से चलेगा। बट इसका मतलब ये नहीं कि इसको आप इंडोर रख दें, इंडोर रखेंगे तो ये गल जाएगा। यानी जहाँ पे एयर सर्कुलेशन अच्छा होता है और जहाँ पर हल्की धूप छाँव रहती है वहाँ रखेंगे ना तो यहाँ, वहाँ इसकी ग्रोथ अलग ही दिखेगी। और साथ ही ये नीचे से भी अपने आप को मल्टीप्लाई करता है, नीचे से इसके बेबी प्लांट निकलते रहते हैं जिन्हें आप सेपरेट करके अलग पॉट में लगा के इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, है ना। और इसको मल्टीप्लाई इस तरह से चाहे तो इसी पॉट में रहने दें, चाहे फिर डिफरेंट डिफरेंट पॉट्स में लगा के छोटे छोटे पॉट्स में इसको मल्टीप्लाई करते रहें। तो इस तरह से इसकी बढ़ोतरी होती रहती है और इसके गुणों का भंडार है, यानी जितनी भी इसकी तारीफ़ की जाए ना उतना कम है। और कहते हैं कि माँ लक्ष्मी का इसमें वास माना जाता है, यानी ये अगर आप इसको लगा देंगे तो वास्तुशास्त्र के अनुसार भी बहुत अच्छा है। और उसके बाद इसका जूस बना के पिए, इसको चेहरे पे लगाइए, अपनी झाइयों को दूर कर सकते हैं आप, है ना। और स्किन के ऊपर एक अलग ही ग्लो आता है, अगर आप इसे कंटिन्यूसली यूज़ करते हैं ना तो स्किन अलग ही चमकती है। तो I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा होगा। Thank you.